नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आप सभी का। मैं हूँ आपके साथ अमृता चौरसिया। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे और बुलेटिन में आज बात होगी कि कोरोना वायरस के मद्देनजर लागू लॉकडाउन से देश धीरे धीरे बाहर निकल रहा है, लेकिन इसी बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले सप्ताह राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ एक बार फिर से विचार विमर्श करेंगे। प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 16 और 17 जून को मुख्यमंत्रियों के साथ संवाद करेंगे। इसके साथ ही बात होगी उन नए दिशा निर्देशों को लेकर जिन्हें स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड 19 को फैलने से रोकने के मद्देनजर जारी किया है। इसके साथ ही तमाम अहम खबरों पर डालेंगे नजर। आइए शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। कोरोना वायरस के मद्देनजर लागू लॉकडाउन से देश के धीरे धीरे बाहर आने के बीच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगले सप्ताह राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ एक बार फिर से विचार विमर्श करेंगे। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से ये जानकारी दी गई। प्रधानमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मुख्यमंत्रियों के साथ 16 और 17 जून को संवाद करेंगे। दो दिनों तक डिजिटल माध्यम से होने वाली इस बैठक में राज्यों को दो चरणों में बांटा गया है। प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से ट्वीट किया गया कि पंजाब, असम, केरल, उत्तराखंड, झारखंड, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, हिमाचल प्रदेश, चंडीगढ़, गोवा, मणिपुर, नागालैंड, लद्दाख, पुदुचेरी, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, अंडमान निकोबार, दादरा नागर हवेली, दमनदीव, सिक्किम और लक्षद्वीप से संवाद 16 जून को होगा। बाकी के 15 राज्य जिनमें महाराष्ट्र, तमिलनाडु, दिल्ली, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, कर्नाटक, बिहार, आंध्र प्रदेश, हरियाणा, जम्मू और कश्मीर, तेलंगाना और ओडिशा जैसे वे राज्य शामिल हैं जहां पर कोरोना वायरस के मामले बढ़े हैं। उनसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 17 जून को संवाद करेंगे। ये प्रधानमंत्री मोदी का राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ विचार विमर्श का छठा दौर होगा। प्रधानमंत्री ने मुख्यमंत्रियों के साथ पिछला संवाद 11 मई को किया था। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने मई के अंतिम सप्ताह में लॉकडाउन फोर खत्म होने से ठीक पहले टेलीफोन पर मुख्यमंत्रियों के साथ बातचीत की थी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल दक्षिण पूर्व एशियाई देश लाओ पीपुल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक के प्रधानमंत्री थोंगलुंग सिसोलित से टेलीफोन पर बातचीत की। इस दौरान दोनों नेताओं के बीच कोविड 19 महामारी के कारण उत्पन्न स्वास्थ्य और आर्थिक चुनौतियों पर चर्चा हुई। दोनों देशों ने सहमति जताई है कि कोविड 19 के बाद की दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सहयोग की जरूरत है। दोनों नेताओं ने कोविड 19 के बाद की दुनिया में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और बेहतर कार्यों और अनुभवों को साझा करने की आवश्यकता पर जोर दिया।
प्रधानमंत्री मोदी ने लाओ पीडीआर में महामारी फैलने से रोकने के लिए सरकार की तरफ से किए गए प्रभावी उपायों की तारीफ भी की। उन्होंने लाओ पीडीआर के साथ भारत के ऐतिहासिक और सांस्कृतिक संबंधों को उजागर किया और वॉटफो स्थित विश्व धरोहर स्थल के पुनरुद्धार पर संतोष जताया। प्रधानमंत्री थोंगलुन सिसोलिथ ने लाओ पीडीआर के विकास कार्यक्रमों, क्षमता निर्माण और छात्रवृत्ति में भारत के सहयोग के लिए प्रधानमंत्री मोदी को धन्यवाद किया। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी वहां पे विकास कार्यों में सहयोग जारी रखने की प्रतिबद्धता जताई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल तंजानिया के राष्ट्रपति जोसेफ मैगुफुली के साथ ही टेलीफोन पर बातचीत की। इस दौरान दोनों नेताओं ने द्विपक्षीय संबंधों की समीक्षा की और संबंधों को और मजबूत करने की संभावनाओं पर चर्चा की। उन्होंने दोनों देशों के बीच बढ़ती विकास साझेदारी, शैक्षणिक संबंध, कारोबार और निवेश आदान प्रदान पर संतोष जताया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोविड 19 संकट के दौरान तंजानिया में फंसे भारतीय नागरिकों को निकालने में दी गई सहायता के लिए राष्ट्रपति मैगुफुली का शुक्रिया भी किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जुलाई 2016 में दार इस्लाम की अपनी यात्रा को का जिक्र करते हुए बताया कि तंजानिया के साथ परंपरागत मित्रवत संबंध भारत के लिए कितने महत्वपूर्ण हैं। प्रधानमंत्री ने तंजानिया की विकास गाथा में भारत की साझेदारी की प्रतिबद्धता दोहराई। उन्होंने साल के अंत में तंजानिया में होने वाले राष्ट्रपति और संसदीय चुनाव के लिए राष्ट्रपति मैगुफुली और वहां की जनता को शुभकामनाएं दी। कोविड 19 और लॉकडाउन की वजह से आर्थिक मुश्किलों से जूझ रहे छोटे कारोबारियों के लिए केंद्र सरकार ने बड़ी राहत की घोषणा की है। जीएसटी रिटर्न दाखिल करने में देरी पर जिन कंपनियों पर टैक्स देनदारी नहीं है, उन्हें किसी तरह की लेट फीस नहीं देनी होगी। देशव्यापी लॉकडाउन के बाद हुई जीएसटी परिषद की पहली बैठक में कल इस बारे में फैसला लिया गया। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में कोरोना संकट और लॉकडाउन की वजह से राजस्व में आई कमी और राज्यों की क्षतिपूर्ति जैसे मुद्दों पर विचार किया गया।
कोरोना महामारी से पहले तक की अवधि में जीएसटी रिटर्न फाइल नहीं कर पाने वालों को बड़ी राहत मिली है। जुलाई 2017 से जनवरी 2020 तक की अवधि में जिन्होंने जीएसटी रिटर्न फाइल नहीं किया है और जिन पर कोई टैक्स बकाया नहीं है, उन्हें अब रिटर्न फाइल करने पर कोई लेट फीस नहीं देनी होगी। वहीं जिन कारोबारियों पर इस अवधि के लिए टैक्स बकाया है, उन्हें पाँच सौ रुपये तक लेट फीस देनी होगी।
Registrations restored in time and also that that gets the process gets cleared.
शुक्रवार को हुई जीएसटी परिषद की 40वीं बैठक के बाद केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने इस बारे में जानकारी दी।
Tax liability, but who are just filing their
उन्होंने बताया कि जुलाई 2017 से जनवरी 2020 तक की अवधि के लिए बकाया जीएसटी रिटर्न अब 1 जुलाई से 30 सितंबर 2020 के बीच दाखिल किया जा सकता है।
there will be zero late fee. There won't be any late. I repeat that for all those who have no tax liability but who have not filed their returns between July of 2017 and till January 2020, there won't be a late fee at all if there is tax liability. The earlier one is for people who have no liability but who have to file their returns. This one of capping the late fee to 500 rupees to the maximum is for those who have not filed but who have a tax liability. So if you had a tax liability, you will have to pay 500 rupees. And that's the maximum. It's been capped at 500.
वहीं पाँच करोड़ रुपए तक का कारोबार वाले करदाताओं को भी अतिरिक्त समय मिला है। साथ ही विलंब से जीएसटी रिटर्न दाखिल करने पर ब्याज को घटाकर आधा कर दिया गया है। ऐसी कंपनियों को फरवरी, मार्च और अप्रैल 2020 के लिए देरी से जीएसटी फ़ाइल करने पर 18 फ़ीसदी के बजाय 9 फ़ीसदी की दर से ही ब्याज देना होगा। वहीं मई से जुलाई के बीच जीएसटी रिटर्न दाखिल करते समय विलंब शुल्क और ब्याज नहीं लगेगा। ये नियम 1 जुलाई 2020 से 30 सितंबर 2020 तक रिटर्न फ़ाइल करने पर लागू होगा, जबकि मई से जुलाई के बीच जीएसटी रिटर्न दाखिल करते समय विलंब शुल्क नहीं लगेगा।
Those GSTR 3B returns which are getting furnished between 1st July 2020 to 30th September 2020. So for those who have a liability, tax liability, and who have not filed their returns between 1st July 2017 till January 2020, now if they chose, choose to do it, they should do it between 1st July 2020 and 30th September. So July, August and full of September, they have the time to file and pay up that 500 rupees for those who have liability. So this window is being given for this clearing up of the pendency.
केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री Anurag Thakur राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के वित्त मंत्रियों के साथ साथ केंद्र और राज्य सरकारों के वरिष्ठ अधिकारियों ने भी बैठक में भाग लिया।
The second decision is further relief is being offered for small taxpayers for late filing of,
इस दौरान राज्य के वित्त मंत्रियों की ओर से जीएसटी के कार्यान्वयन के बाधित होने के चलते अपने अपने राज्यों में राजस्व नुकसान का आकलन भी प्रस्तुत किया। निर्मला सीतारमन ने कहा कि राज्यों की मुआवजा जरूरतों पर विचार के लिए जुलाई में एक विशेष बैठक होगी।
because we have given time till July 6th, which is the staggered.
Bureau report, Rajya Sabha TV.
स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड 19 को फैलने से रोकने के उपायों के बारे में कार्यालय के लिए दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके मुताबिक सिर्फ ऐसे कर्मचारियों या आगंतुकों को ही कार्यालय में प्रवेश की अनुमति होगी जिनमें कोविड 19 के लक्षण नहीं होंगे। प्रवेश द्वार या कक्ष में सैनिटाइजर और थर्मल स्क्रीनिंग का प्रावधान अनिवार्य होगा। कर्मचारियों और आगंतुकों के लिए प्रवेश और निकास द्वार अलग-अलग होंगे। कतार प्रबंध और सुरक्षित दूरी बनाए रखने के लिए विशेष निशान बनाए जाने चाहिए। पार्किंग स्थलों और कार्यालय परिसरों के बाहर भीड़ से बचने के पर्याप्त इंतजाम होने चाहिए। समय-समय पर प्रभावी स्वच्छता और नियमित साफ सफाई के साथ ही फेस कवर, मास्क, दस्तानों के सुरक्षित निपटान की भी व्यवस्था होनी चाहिए। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए पंजाब और मध्य प्रदेश सरकार ने आज और कल यानी कि रविवार को लॉकडाउन को सख्ती से लागू करने का फैसला किया है। मध्य प्रदेश के भोपाल में इन दो दिनों में सभी दुकानें और बाजार बंद रहेंगे। आवश्यक वस्तु की दुकानों को छोड़कर शहर पूरी तरह से बंद रहेगा। पंजाब सरकार ने पूरे राज्य में इसे लागू करने का फैसला किया है। कई और राज्य भी इस पर विचार कर रहे हैं। उत्तराखंड के देहरादून में भी आज और कल लॉकडाउन को सख्ती से लागू करने का फैसला किया गया है। इस बीच महाराष्ट्र सरकार ने राज्य में फिर से लॉकडाउन लगाने की खबरों का खंडन किया है। दिल्ली में कोरोना के मामलों की रफ्तार बढ़ती जा रही है। राजधानी में शुक्रवार को कोरोना के 2137 नए मामले सामने आए। ये पहली बार है जब दिल्ली में एक दिन में कोरोना के 2000 से अधिक मामले सामने आए। शुक्रवार को दिल्ली में इकहत्तर लोगों ने इस महामारी के कारण दम तोड़ा, जबकि छह सौ सड़सठ लोग बीमारी से उबरने में कामयाब रहे। इस बीच दिल्ली के हालात को देखते हुए उपराज्यपाल अनिल बैजल ने छह सदस्यीय सलाहकार समिति का गठन किया है। गठित समिति में एनडीआरएफ के सदस्य कृष्ण वत्स और कमल किशोर के अलावा आईसीएमआर के डीजी बलराम भार्गव शामिल हैं। समिति कोरोना के अलग-अलग पहलुओं पर अपनी रिपोर्ट और सलाह देगी। उपराज्यपाल अनिल बैजल ने समिति को निर्धारित समय के भीतर अपनी report Delhi disaster management authority को सौंपने का निर्देश दिया है। कोविड 19 महामारी के चलते विदेश से आने वाले लोगों पर लगी पाबंदी के बीच केंद्र सरकार ने शुक्रवार को ओसीआई कार्ड धारकों समेत कुछ श्रेणी के लोगों को भारत में प्रवेश की अनुमति दी है। भारत में प्रवेश करने की अनुमति पाने वाले लोगों में विवाहित जोड़े हैं, जहां पति या पत्नी में से किसी एक के पास ओसीआई कार्ड है और दूसरा भारतीय नागरिक है। इसके अलावा उन छात्रों को प्रवेश की अनुमति दी गई है जिनके पास ओसीआई कार्ड है और उनके माता या पिता में से किसी एक के पास ओसीआई कार्ड है या वो भारत के नागरिक हैं। वंदे भारत मिशन के तीसरे चरण के तहत भारत अमेरिका के बीच 10 और उड़ानों का संचालन किया जाएगा। एयर इंडिया ने बताया कि ये उड़ानें 20 जून से 30 जुलाई के बीच संचालित की जाएंगी। इनमें चार चार न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन के लिए, जबकि सैन फ्रांसिस्को और शिकागो के लिए एक एक उड़ानें शामिल हैं। इसके लिए बुकिंग एयर इंडिया की वेबसाइट पर आज शाम 6 बजे शुरू होगी।
और इसी के साथ यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
मैं बिहार का पहला व्यक्ति हूँ जो कोविड से बच गई है। मैं अ, मार्च 20 तारीख को मेरा एम्स पटना में जांच हुआ था और रिजल्ट 22 को आया कि मैं पॉजिटिव हूँ। और पॉजिटिव होने के बाद तुरंत उन्होंने मुझे आइसोलेशन वार्ड में रखा था। 11 दिन के बाद मैं अ, दो नेगेटिव रिजल्ट आने के बाद उधर से डिस्चार्ज हुई हूँ। और अ, मेरा बेटा इटली से आया था मार्च पाँच को, उनका भी टेस्ट किया गया, मेरा पति और दोनों बेटे का किया, तब नेगेटिव आया है। और मेरे को अभी घर में चौदह दिन का क्वारंटीन के लिए बोला है, मैं घर के अंदर ही बैठूंगी। और समाज से मुझे ये बोलना है कि जो सूचनाएं हमारा सरकार ने हमको दिया है पूर्ण रीति से उसको पालन कीजिएगा और अ, जितना हो सके बाहर न निकले। और मैं सबसे बड़ा मेरा ये बोलना चाहता हूँ कि खुदा पर भरोसा रखिए, क्योंकि वही हमको चंगाई करता है।
ब्रेक के बाद स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं Rajya Sabha TV. खबरों में बढ़ेंगे आगे। देश का विदेशी मुद्रा भंडार पहली बार 500 अरब डॉलर के पार हो गया है। रिजर्व बैंक ने बताया कि 5 जून को समाप्त सप्ताह में भारत का विदेशी मुद्रा भंडार आठ दशमलव दो दो अरब डॉलर बढ़ गया और कुल भंडार पाँच सौ एक दशमलव सात शून्य अरब डॉलर हो गया। इससे पहले 29 मार्च को खत्म सप्ताह में विदेशी मुद्रा भंडार में तीन दशमलव चार चार अरब डॉलर की वृद्धि दर्ज की गई थी और तब कुल चार सौ तिरानवे दशमलव चार आठ अरब डॉलर का भंडार हो गया था। भारत पहले ही विदेशी मुद्रा भंडार के मामले में रूस और दक्षिण कोरिया से आगे निकल चुका है। अब भारत चीन और जापान के बाद तीसरे स्थान पर पहुंच गया है।
भारतीय रिजर्व बैंक ने निजी क्षेत्र के बैंकों के स्वामित्व, संचालन और कारपोरेट ढांचे से जुड़े वर्तमान दिशा निर्देशों की समीक्षा के लिए पाँच सदस्यों का एक कार्य समूह गठित किया है। रिजर्व बैंक ने शुक्रवार को बयान में कहा कि कार्य समूह के प्रमुख रिजर्व बैंक के केंद्रीय बोर्ड के निदेशक पी के मोहंती होंगे। ये समिति 30 सितंबर 2020 तक अपनी रिपोर्ट सौंपेगी। रिजर्व बैंक ने कहा कि इस समीक्षा से विभिन्न समयावधि में स्थापित बैंकों के लिए लागू नियमों को सुसंगत करने का अवसर मिलेगा। इसमें बैंकों द्वारा कारोबार शुरू करने की तारीख में कोई मतलब नहीं होगा। समिति से भारत के निजी क्षेत्र के बैंकों में लाइसेंसिंग दिशा निर्देशों और स्वामित्व के साथ ही नियंत्रण से जुड़े नियमनों की समीक्षा करने और उपयुक्त नियम सुझाने को कहा गया है। पूर्व प्रधानमंत्री और जेडीएस प्रमुख एचडी देवेगौड़ा, कांग्रेस नेता मल्लिकार्जुन खड़गे और बीजेपी नेताओं अशोक गस्ती और इरन्ना कडाडी को कर्नाटक से राज्यसभा के लिए निर्विरोध चुन लिया गया है। वहीं राज्यसभा के लिए अरुणाचल प्रदेश से बीजेपी उम्मीदवार नबाम रेबिया भी निर्विरोध निर्वाचित घोषित किए गए। अरुणाचल प्रदेश से बीजेपी उम्मीदवार के रूप में सिर्फ नबाम रेबिया ने ही नामांकन दाखिल किया था। नबाम रेबिया ने लगातार दो बार राज्यसभा में राज्य का प्रतिनिधित्व किया है। पहली बार उन्नीस सौ छियानवे से 2002 तक और फिर 2002 से 2008 तक कांग्रेस सदस्य के रूप में उन्होंने प्रतिनिधित्व किया। राज्यसभा सचिवालय ने फिजूल खर्चे पर रोक लगाने के लिए तय किया है कि अगर सांसद ट्रेन की टिकट बुक कराते हैं और किसी कारण के वश यात्रा नहीं करते तो उन्हें ट्रेन टिकट रद्द कराना अनिवार्य होगा, अन्यथा इसका पैसा सांसदों से ही वसूला जाएगा। राज्यसभा के महासचिव देश दीपक वर्मा ने इस बारे में राज्यसभा के सदस्यों के लिए परामर्श जारी किया है।
सांसदों और पूर्व सांसदों से आग्रह किया गया है कि वो जिन टिकटों पर अग्रिम आरक्षण के बाद यात्रा नहीं कर रहे हैं, उन्हें समय से रद्द करा दें, ताकि राज्यसभा के बजट पर पड़ने वाले बेवजह के बोझ को टाला जा सके। दरअसल सभापति एम वेंकैया नायडू के सुझाव के तहत राज्यसभा सचिवालय ने सदन के सदस्यों और पूर्व सदस्यों की तरफ से किए गए रेल आरक्षण और वास्तविक यात्राओं की संख्या का विश्लेषण किया है, जिसमें ये तथ्य सामने आया कि सचिवालय की तरफ से कई ऐसी टिकट बुकिंग के लिए भारी भुगतान किया गया है, जिसके लिए यात्रा ही नहीं की गई। उदाहरण के तौर पर राज्यसभा के एक पूर्व सदस्य ने पिछले साल जनवरी महीने के 23 दिनों में रेल यात्रा के लिए प्रतिदिन चार बुकिंग के हिसाब से कुल तिरसठ बार टिकट आरक्षण किया, जिसका भुगतान कुल एक लाख उनहत्तर हजार पाँच रुपये बना। लेकिन वास्तविक तौर पर उन्होंने महज सात बार ही रेल यात्रा की, जिसका भुगतान बाईस हजार पिचासी रुपये ही बनता था। इस लिहाज से राज्यसभा सचिवालय की तरफ से रेलवे को एक लाख छियालीस हजार नौ सौ बीस रुपये का अतिरिक्त भुगतान करना पड़ा, जो तकरीबन सतासी फीसदी अधिक है।
इसके अलावा राज्यसभा के वर्तमान सदस्यों की रेल यात्राओं से संबंधित भुगतान का भी विश्लेषण किया गया, जिसमें सामने आया कि जनवरी 2019 में ही सदन के सदस्यों ने जितनी राशि का अग्रिम आरक्षण किया, उसमें से महज 15 फीसदी के बराबर यात्रा की गई, जबकि सचिवालय को पिचासी फीसदी रकम का अतिरिक्त भुगतान करना पड़ा। साल 2019 के लिए संसद के वर्तमान सदस्यों और पूर्व सांसदों की तरफ से किए गए अग्रिम आरक्षण के लिए रेलवे ने करीब सात करोड़ अस्सी लाख रुपए के भुगतान की मांग की है। इसमें से करीब एक तिहाई हिस्से का भुगतान राज्यसभा सचिवालय के हिस्से में है, जबकि दो तिहाई हिस्से का भुगतान लोकसभा सचिवालय के हिस्से में है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कल भारतीय गुणवत्ता परिषद के कामकाज की समीक्षा की। उन्होंने कहा कि आत्मनिर्भर भारत गुणवत्ता युक्त घरेलू उत्पादों के आधार पर समृद्ध होगा, जो कि वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धा कर सकेगा। पिछले कुछ वर्षों के दौरान परिषद के विकास की सराहना करते हुए उन्होंने कहा कि वास्तविक चुनौतियां और संभावनाएं कोविड महामारी के समाप्त होने के बाद सामने आई हैं। केंद्रीय मंत्री ने जोर देकर कहा कि गुणवत्ता का मूल्यांकन और प्रमाणन तर्कसंगत, पारदर्शी और बिना किसी हेरफेर के होना चाहिए। पीयूष गोयल ने शिक्षा, स्वास्थ्य, सेवा सत्कार, परिवहन, पैकेजिंग, खाद्य प्रसंस्करण और छोटे उद्योग क्षेत्र में गुणवत्ता सुनिश्चित करने पर जोर दिया। भारत का अन्न भंडार रिकॉर्ड 811 लाख उनहत्तर हजार टन पर पहुंच गया है। भारतीय खाद्य निगम के भंडारों में 540 लाख अस्सी हजार टन गेहूं और 270 लाख अस्सी हजार टन चावल है। अभी धान और गेहूं की खरीद जारी है और वो अनाज गोदामों में पहुंचेंगे तो ये आंकड़ा और बढ़ेगा। खाद्य सुरक्षा और अन्य कल्याणकारी योजनाओं के लिए हर माह करीब 55 लाख टन अनाज की दरकार होती है। खाद्य और उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय की ओर से जारी विज्ञप्ति में कहा गया है कि लॉकडाउन के दौरान चार हजार एक सौ चौरानवे रैकों के माध्यम से रेलवे ने एक सौ सत्रह लाख तैंतालीस हजार टन अनाज की ढुलाई की। रेलवे के साथ ही सड़क और जलमार्ग ने मिलकर कुल 245 लाख तेईस हजार टन अनाज की ढुलाई की। इसमें 15,500 टन अनाज 13 जलयानों के माध्यम से ढोया गया। वहीं पूर्वोत्तर राज्यों को ग्यारह लाख अड़सठ हजार टन अनाज भेजा गया है। आयुष मंत्रालय ने my life my yoga video blogging प्रतिस्पर्धा में प्रविष्टि भेजने की अंतिम तिथि 21 जून तक के लिए बढ़ा दी है। आयुष मंत्रालय ने एक ट्वीट में कहा कि योग करने वाले लोगों की मांग पर अंतिम तिथि बढ़ाई गई। इससे पहले प्रतिस्पर्धा में भाग लेने की अंतिम तिथि 15 जून थी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस प्रतिस्पर्धा की घोषणा 31 मई को अपने कार्यक्रम मन की बात के दौरान की थी। उन्होंने कहा कि कोरोना महामारी के बीच दुनिया की रुचि योग और आयुर्वेद में बढ़ी है। प्रसार भारती के सहयोग से आयुष मंत्रालय प्रतिदिन टेलीविजन चैनल डीडी भारती पर सामान्य योग से संबंधित कार्यक्रमों का आयोजन कर रहा है। इसका प्रसारण प्रतिदिन सुबह आठ बजे से साढ़े आठ बजे तक किया जाता है। महाराष्ट्र के बुल्ढाणा जिले में लोनार झील का पानी गुलाबी होने के बाद जिला प्रशासन इसके कारणों का पता लगाने में जुटा हुआ है। ऐसा माना जाता है कि इस झील का निर्माण करीब पचास हजार साल पहले धरती से उल्कापिंड के टकराने से हुआ था।
मुंबई से 500 किलोमीटर दूर बुल्ढाना जिले की इस लोनार झील को देखने पर्यटक दूर-दूर से आते हैं। विशेषज्ञ पानी के गुलाबी रंग की वजह लवणता और जलाशय में शैवाल की मौजूदगी को मान रहे हैं। करीब 1.2 किलोमीटर के व्यास वाली झील के पानी की रंगत बदलने से स्थानीय लोगों के साथ-साथ प्रकृतिविद और वैज्ञानिक भी हैरान हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि ये पहली बार नहीं है जब झील के पानी का रंग बदला है, लेकिन इस बार ये एकदम साफ नजर आ रहा है। इस बारे में लोनार के तहसीलदार का कहना है कि पिछले 2-3 दिनों से झील का पानी बदल रहा है। वन विभाग ने इसकी जांच के लिए पानी के नमूने एकत्रित किए हैं। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Corona virus के कारण इस बार का भारतीय सैन्य एकेडमी यानी कि आईएमए पासिंग आउट परेड कुछ अलग अंदाज में नजर आ रही है। परेड में पास आउट होने वाले आईएमए के 423 कैडेट्स में 333 भारतीय सेना का हिस्सा बनेंगे, जबकि अन्य 90 विदेशी कैडेट्स हैं। सेना प्रमुख जनरल मनोज मुकुंद नरवणे मुख्य अतिथि के तौर पर समारोह में शामिल हुए और संबोधित किया। और इन तमाम अहम खबरों के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल मेरे साथ इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए Rajya Sabha TV. दीजिए इजाजत, नमस्कार।